तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं जिन Samsung के मोबाइल में One UI 4.0 update आ चुका है, या फिर कह सकते हैं जिन्होंने One UI 4.0 update कर लिया है, उनमें से कुछ लोगों को दोस्तों हो क्या रहा है, उनके मोबाइल स्लो चल रहे हैं one four, One UI 4.0 update होने के बाद, या फिर लैग की प्रॉब्लम आ रही है। तो आपको मैं आगे कुछ सोल्यूशन बताने वाला हूं या कुछ आपको ट्रिक बताने वाला हूं जिसको अगर आप फॉलो करेंगे तो काफी हद तक आपके मोबाइल की जो स्लो चलने की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, या कह सकते हैं लैग करने की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला जो टिप या बोल सकते हैं सबसे पहले जो आपको सेटिंग करना है वो ये है, जब भी आप नोटिफिकेशन को यहाँ पर नीचे करते होंगे तो आपको दिख रहा होगा पीछे बैकग्राउंड में आपको ब्लर से दिख रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये ब्लर इफेक्ट को बंद करना है। इससे भी आपका मोबाइल लैग और या स्लो चलता है। तो सबसे पहले आपको इसको ऑफ करना है। इसके लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ जाना है एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे। एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन वाले जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर विजुअली इनहांस में। इनहांस में विजिबिलिटी इनहांस में जाने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा रिड्यूस ट्रांसपेरेंसी एंड ब्लर वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जो सबसे पहले आपको करना है वो यही काम करना है, तो ये सबसे पहले आपको कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो सेकंड बताने वाला हूँ, आप देखेंगे अभी यहाँ से ब्लर वाला काम करना बंद हो गया है। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड बताने वाला हूँ वो ये है, अगर आप अपने मोबाइल में स्वाइप गेजर का यूज करते हैं या कह सकते हैं नेविगेशन गेजर यूज करते हैं, और आप यहाँ पर जो नीचे आपको जो सजेशन वाला ऑप्शन होता है अगर वो हाइड कर देते हैं तो उसके भी आपके मोबाइल में स्लो होने की प्रॉब्लम आ रही है, या फिर बोल सकते हैं मोबाइल थोड़ा लैग करने की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने भी यहाँ पर इसको यूज करा और मैंने उसको हटा के भी यूज करके देखा, करके भी देखा, दोनों जगह मुझे वो प्रॉब्लम लगी। हो सके तो आप यहाँ पर स्वाइप गेजर को अभी फिलहाल यूज ना करें। अगर आपको स्वाइप गेजर यूज करना है तो आपको वहां पर गेजर का हिंट को ऑन करके ही रखना है। जैसे कि मैं बताऊं, मैंने यहाँ पर आ गया नेविगेशन बार में, अगर आप यहाँ पर इसको बटन में यूज करेंगे तो इसकी चलने की स्पीड बहुत अच्छी होगी। जैसे कि मैंने यहाँ बटन पे आ गया हूँ, बटन पे इनेबल कर लिया। बटन पे इनेबल करने के बाद अब जब भी मैं बैक गया कुछ भी यूज करूंगा तो आप देखते हैं कितनी स्पीड में ये वर्क कर रहा है। और ऐसे ही अगर मैं यहाँ पर नेविगेशन को यूज करता हूँ, अब स्वाइप गेजर को मैं यहाँ पर वापस आया डिस्प्ले में, डिस्प्ले में आने के बाद मैं वापस आ गया यहाँ पर नेविगेशन बार में, और यहाँ पर मैंने स्वाइप गेजर को ऑन कर लिया। स्वाइप गेजर को ऑन करने के बाद अगर अब मैं बैक करता हूं तो उसकी स्पीड आप देखेंगे थोड़ा सा फर्क लग रहा है, वो ज्यादा फास्ट चलती थी, ये थोड़ा सा स्लो चल रहा है। इसके बाद इसमें एक चीज और करूंगा, यहाँ पर जो गेजर के हिंट वाला ऑप्शन है अगर आप उसको बंद कर देते हैं या अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो, तो और ज्यादा आपका यहाँ पर आपको पता लग जाएगा कि और ज्यादा स्लो चल रहा है। तो जहां तक हो सके तो आप नेविगेशन को की को अवॉइड करें। अगर आप नेविगेशन स्वाइप को यूज कर रहे हैं तो वहां पर आपको नीचे गेजर हिंट को ऑन जरूर कर लें, इससे आपका मोबाइल की स्पीड में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आपको सेकंड ये ऑप्शन करना है। उसके बाद जो थर्ड बताने वाला हूं दोस्तों, उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के डिवाइस एंड केयर में, बैटरी एंड डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पे। यहाँ जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर थ्री डॉट्स में। थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको जाना है ऑटोमेशन में। ऑटोमेशन में जाने के बाद आपको करना क्या है, सबसे पहले ऑटो ऑप्टिमाइज डेली को ऑन कर देना है, जिसमें आपको टाइम सेट कर देना है और सारी ऐप ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगी मिड नाइट पे, जैसे कि मैंने सेट कर रखा है। सुबह तीन बजे सारी ऐप ऑटोमेटिक क्लोज हो जाए। इससे भी मोबाइल की जो स्पीड है बढ़ती है, क्योंकि जो बैकग्राउंड में सारी ऐप खुली होती है ऑटोमेटिक ये बंद कर देगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलेगा, उसके नीचे auto restart and set times, तो आपको इसको भी इनेबल करना है। अगर आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट नहीं करते काफी दिनों तक तो आपको इस फीचर को इनेबल करना है। इससे होगा क्या, your phone restart automatically within hour of this your set. जो भी आपने टाइम सेट कर रखा है उसके उस किसी टाइम ये मोबाइल आपका रीस्टार्ट हो जाएगा और उससे आपके मोबाइल की सारी जो भी फालतू की जो ऐप्स बैकग्राउंड में खुली रहती हैं या फिर जो भी ऐप्स बैकग्राउंड में रन करती हैं सब ऑफ हो जाएंगी। उससे भी काफ़ी हद तक मोबाइल की इंप्रूवमेंट होता है और बैटरी में भी बहुत अच्छा फायदा होता है। तो आपको इसको इनेबल कर लेना है। ये मैंने यहाँ पर शेड्यूल कर रखा है संडे का। आप चाहें तो यहाँ ऑल डे भी सेट कर सकते हैं या जो भी आप डे चाहते हैं आप यहाँ पर सेट कर दीजिए और टाइम आप सेट कर दीजिए, उस दिन या उस टाइम ये ऑटोमेटिक रीस्टार्ट होगा। उससे भी काफ़ी हद तक मोबाइल की प्रॉब्लम को सोल्यूशन मिलता है। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का है, सॉरी फोर्थ बताने वाला हूँ। उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के डेवलपर ऑप्शन पे। डेवलपर ऑप्शन को कैसे ऑन करते हैं अगर आपको नहीं पता तो उसके लिए आपको जाना होगा अबाउट फोन में। अबाउट फोन में जाने के बाद जाना है सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में। यहाँ जाने के बाद आपको बिल्डिंग नंबर पे फाइव टाइम क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको नीचे मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन। आपको इस डेवलपर ऑप्शन को बाय डिफॉल्ट ऑफ रहता है, आपको इसको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको जाना है नीचे की तरफ। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा विंडो एनिमेशन करके, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ऑप्शन मिलेगा window animation scale, transition animation scale, animation duration scale. अभी आप देखेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर बैक करा तो उसकी स्पीड कैसी आ रही हो, और अगर मैं यहाँ पर इसको कर देना है आपको 0.5, इन तीनों को आपको 0.5 में सेट कर देना है। इससे क्या होगा, आपकी एनिमेशन आप देखेंगे कितने फास्ट वर्क करने लगे। तो इससे भी काफी हद तक मोबाइल की स्पीड अप में फायदा मिलता है। तो आपको इसको भी ऑन करके रखना है, या फिर बोल सकते हैं इसकी सेटिंग को आपको 0.5 पे सेट कर लेना है। तो ये भी बहुत काम का है। तो दोस्तों उसके बाद जो लास्ट बताने वाला हूँ वो ये है कि जैसे अपडेट होने के बाद या फिर अगर कुछ प्रॉब्लम ये होती है कि टच सही से वर्क नहीं कर रहा, अगर आपने अपने मोबाइल में स्क्रीन गार्ड लगा के रखा है, आपके मोबाइल का टच सही से वर्क नहीं कर रहा, तो उसके लिए आपको एक सेटिंग को ऑन ऑन करना है। उसके लिए जाना है आपको यहाँ पर वापस डिवाइस वाले डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे। डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा टच सेंसिटिविटी, आपको दिख रहा होगा टच सेंसिटिविटी वाला ऑप्शन, आपको इसको इनेबल कर लेना है। इससे होगा क्या, अगर आपके मोबाइल में जो भी स्क्रीन गार्ड लगा है या फिर बोल सकते हैं स्क्रीन प्रोटेक्टर रखा है, उसमें अगर टच में कहीं प्रॉब्लम भी आ रही हो तो इसके थ्रू टच जो टच का जो वर्किंग का है वो और अच्छा हो जाता है, और इजीली अगर आप लाइट भी टच करेंगे तो वो टच काम करना बहुत फास्ट हो जाता है। तो आपको इसको भी ऑन कर लेना है, इससे भी आपको काफी हद तक फायदा मिलेगा। ये जो टिप मैंने बताई है मैंने खुद अपने मोबाइल में फॉलो करी है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।